नमस्कार किसान साथियों, स्वागत है आपका youth agriculture के एक और नए वीडियो में। किसान साथियों, अप्रैल का महीना शुरू हो चुका है। ऐसे में अप्रैल के महीना में किसान क्या कुछ लगा करके अपने इनकम को और भी बढ़िया बना सकते हैं, आज उसी बारे में बात करेंगे। अप्रैल के महीना में किसान कुछ सब्जी वर्गीय फसल तो लगा ही सकते हैं, साथ ही साथ कुछ ऐसी भी फसलें लगा सकते हैं जो कि 70 से 90 दिनों में तैयार होगा और उसी की कटाई करने के पश्चात अगर आप चाहते हैं कि आप जो बरसात के सीज़न में धान लगाएंगे या फिर अन्य कोई फसलें आपको लगानी है तो आप बरसात के सीज़न में आराम से लगा सकते हैं। अप्रैल के महीने में काफ़ी सारे किसान बंधुओं ने गेहूं की कटाई की है, उनकी खेत खाली पड़ी है। इसके अलावा आपको सरसों की हार्वेस्टिंग हुई है, उनकी खेत खाली पड़ी है। तो किसान बंधु के दिमाग में हमेशा होता है कि हम क्या लगाएँ इस वक्त की हमारी फसल से हमको आमदनी भी अच्छी हो जाए, और अगर हम धान की खेती करना चाहते हैं आगे चल के उस भूमि में तो उसमें कम दिन की कोई कोई ऐसी चीज़ हो जिसको लगा करके हम उससे बढ़िया इनकम ले लें। तो इन सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे, वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। मैं हूं अनुज और आप देख रहे हैं youth agriculture. किसान साथी, आपसे निवेदन है कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और किसान हित में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें। सब्जी वर्गीय फसलों की बात करें तो किसान बंधु फरवरी मार्च के महीने में बहुत सारे किसान बंधु सब्जी वर्गीय फसलों की खेती कर चुके हैं, जो हमेशा सब्जी वर्गीय फसलों की खेती करते हैं। लेकिन अप्रैल के महीने में भी आप कुछ चुनिंदा सब्जी वर्गीय की फसलें लगा सकते हैं अपने खेतों में। जैसे कि मेरे पीछे आप खीरे की फसल देख रहे हैं। खीरे की फसल से किसान अभी के समय में काफ़ी बढ़िया इनकम जनरेट कर रहे हैं। अभी इसका रेट ये कम से कम 3 से 4 बार इसकी हार्वेस्टिंग हो गई। प्रथम टाइम में इसकी रेट जो मिली थी वो बीस रुपये के जी बिका था। उसके पश्चात ये 15, 16 कंटिन्यू 17 ऐसा रेट ये दे रहा है। और ये अभी इसकी तुड़ाई कम से कम 15 से 20 दिन या फिर 30 दिन तक चलेगी, लेकिन उसके पश्चात तो इसकी तुड़ाई बंद हो जाएगी। तो वैसे में आप अभी के समय में खीरे की फसल भी लगा सकते हैं। अगर आप अभी खीरे की जो बीज है उसकी बिजाई आप करते हैं तो उसको आप आने वाले 30 से 35 या फिर 40 दिन में उसकी पहली हार्वेस्टिंग ले पाएंगे और उस वक्त भी उसका रेट काफ़ी बढ़िया होगा। और इस तरह से आप इस फसल से काफ़ी बढ़िया मुनाफा ले सकते हैं। दूसरी अगर फसल की बात करें तो मेरी फेवरेट है भिंडी की फसल। भिंडी भी अभी मार्केट में काफ़ी तेज़ी बनाए हुए है और उसका भी रेट काफ़ी अच्छा है मार्केट में। जब हम अभी भिंडी की फसल को लगाते हैं तो आने वाले समय में यानी कि लगभग 35-40 दिन में जो अभी हमारी भिंडी निकल रही है ना, उसका बुढ़ापा आ गया होगा और उसको हम धीरे धीरे वो मार्केट में आनी कम हो जाएगी, उसका रेट भी कम हो जाएगा। लेकिन अभी जो फसल हम लगाएंगे उसका नयापन रहेगा, उस वक्त उससे नया फल निकल रहे होंगे, उसका रेट किसान बंधु को बढ़िया मिल सकता है। इसलिए किसान बंधु इस महीने में भिंडी की भी फसल लगा सकते हैं। जो सबसे बढ़िया और अभी ही इसी महीने में की जाने वाली खेती है ना, वो मचान विधि से अगर लौकी की फसल कोई किसान बंधु करते हैं तो उसकी तैयारी अप्रैल के महीने में ही करनी चाहिए। अप्रैल में मचान विधि से अगर आप लौकी की खेती करते हैं तो ये आपको अक्टूबर नवंबर तक आप उसकी हार्वेस्टिंग ले सकते हैं और उससे अक्टूबर नवंबर तक इनकम ले सकते हैं। जो गोल वाली वैरायटी होती है उसका प्रेफरेंस मैं सबसे ज़्यादा देता हूं, क्योंकि उसकी रेट मार्केट में हमेशा बनी रहती है और उससे किसान बंधु काफ़ी अच्छा इनकम भी जनरेट करते हैं। बरसात के सीज़न में उसकी मेन हार्वेस्टिंग होती है, इसीलिए किसान से अनुरोध रहता है कि आप जब भी मचान विधि से लौकी की खेती करें तो उसकी भूमि का चुनाव ऐसे करें जो कि जिस पे पानी का जमाव नहीं होता हो। पानी का जमाव अगर होगा तो आपकी फसल को नुकसान हो सकता है। और मचान विधि से लौकी की खेती भी इसलिए होती है ताकि ज़मीन पे जब बरसात होंगी तो अगर ज़मीन पे हम लौकी की खेती किए हुए होते हैं तो उसके फल ख़राब होते हैं, तनाएँ गलने लगती है। लेकिन मचान विधि से अगर खेती हम करते हैं तो ऊपर रहने के वजह से ऐसी समस्याएं किसान बंधु को नहीं आती है। किसान साथी, एक सबसे इम्पोर्टेंट आपको फसल के बारे में बता दूं, मिर्च की खेती आप अभी अगर करते, जिन किसान बंधुओं ने फरवरी मार्च में मिर्च की खेती की हुई थी तो वो काफ़ी ज़्यादा मात्रा में डैमेज हो चुका है। एक तो आपको नीमाटोड की वजह से वो सूखने की समस्या उसमें काफ़ी ज़्यादा है, दूसरी उसमें ब्लाइट काफ़ी जल्दी आ गया, अर्ली ब्लाइट जिसको बोलते हैं, और उसके वजह से लगभग 50 से 60 प्रतिशत मिर्च बर्बाद हो चुके हैं। तो उसकी रेट इस सीज़न में काफ़ी हाई होगी। इसलिए अगर आप अभी मिर्च की खेती करते हैं, मिर्च लगाते हैं, तो ये आने वाले दिनों में किसान बंधु के लिए काफ़ी अच्छा सौगात होगा, काफ़ी बढ़िया मुनाफा देगी और इसका रेट किसान बंधु काफ़ी बढ़िया पाएंगे। इसलिए मिर्च की खेती किसान बंधु अभी जरूर। इसके अलावा आप गिलकी तुरई, गिलकी तुरई जो है, जिसको गिलकी भी बोलते हैं, तुरई भी बोलते हैं, उसका रेट भी अभी मार्केट में बहुत अच्छा है। वो 50 से 60 रुपये के जी अभी बिक रहा है। तो आप चाहें तो उसको, उसकी खेती भी अभी कर सकते हैं, क्योंकि जब ये भी, ये जब अभी आप जिस बीज को लगाएंगे ना, ये भी जब हार्वेस्टिंग पे आएगा तो उस वक्त भी इसका रेट काफ़ी बढ़िया होगा। तो आप गिलकी और तुरई की फसल भी लगा सकते हैं। सभी किसान बंधु ये भली भांति जानते हैं, अच्छी तरीके से जानते हैं कि हाँ, गर्मी के मौसम में जो धनिया है ना, उसका डिमांड काफ़ी बढ़िया होता है। तो Dhaniya Ki Kheti भी किसान बंधु अभी कर सकते हैं। हालांकि उसका जमाव करवा लेना हर किसी के बस की बात नहीं होती है, वो अनुभवी किसान ही कर पाते हैं। लेकिन लेकिन मैंने उसकी जमाव किस तरीके से अच्छे ढंग से की जा सकती है उसके बारे में भी बताया है। आप डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक भी है, आप जा करके देख सकते हैं। और Dhaniya Ki Kheti अगर आप करते हैं ना तो ये काफ़ी कम दिन में और किसान को कभी-कभी ये लाखों रुपए का इनकम करवा जाती है Dhaniya Ki Kheti. इसलिए Dhaniya Ki Kheti भी आप ट्राई ज़रूर करें कम भूमि में, और धीरे-धीरे जब आपको एक्सपीरियंस हो जाए कि उसके बीज का जमाव कैसे करना है तो आप उसको ज़्यादा भूमि में भी कर सकते हैं, खास करके गर्मी के महीने में। तो कद्दू जो जिसको कोहड़ा बोलते हैं, उसकी खेती भी किसान बंधु अभी कर सकते हैं। कोहड़े की फसल, कद्दू की फसल जो होती है वो किसान को चुपके से काफ़ी साइलेंटली काफ़ी बढ़िया इनकम देती है, क्योंकि उसकी रख रखाव भी आप कर सकते हैं, वो जल्दी ख़राब भी नहीं होता है। और इसके वजह से ना जब भी मार्केट में देखा जाता है कि उसकी तेज़ी है, उसका रेट ज़्यादा है, काफ़ी सारे लोग उसको शुभ कार्य में भी सम्मिलित करते हैं। शुभ कार्य के लिए कोहड़े का डिमांड, कद्दू का डिमांड होता है, इसलिए उसकी डिमांड कभी-कभी काफ़ी ज़्यादा हाई हो जाती है। तो उस वक्त में आप कोहड़े का रख रखाव स्टोरेज करके रख लीजिए और जब उसकी डिमांड बढ़े तो आप उसको मार्केट में बेच दीजिए। इसका रख रखाव करना काफ़ी ईजी है, ये पक जाने के बाद जल्दी ख़राब नहीं होता। तो आप कोहड़े की खेती भी आप इस वक्त कर सकते हैं। आप अभी मक्का भी लगा सकते हैं। मक्का लगाएंगे तो नब्बे से सौ दिनों में तैयार हो जाएगा और आप उससे भी बढ़िया इनकम कमा सकते हैं। सबसे बढ़िया खेती है तिल की खेती। तिल की खेती अगर आप अभी करते हैं ना तो तिल की खेती से किसान कम दिन में काफ़ी बढ़िया इनकम जनरेट कर सकते हैं। और तिल में ज़्यादा कुछ खर्च भी नहीं है। आप अच्छी तरीके से जुताई करवाइए, उसमें बीज डालिए और बिल्कुल ये नब्बे दिनों के बीच ये तैयार हो जाता है और आपको आने वाले जो बरसाती सीज़न है उसमें भी फसल लगाने का मौका मिल जाता है। यानी कि अगर गेहूँ की हार्वेस्टिंग हो गई है, अगर सरसों आपकी कटाई हो गई है तो उस कंडीशन में आप इस फसल को लगा सकते हैं, तिल की फसल या फिर मक्के की फसल लगा करके इससे बढ़िया इनकम जनरेट कर सकते हैं। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।